जोखु ने लोटा मूँसे लगाया तो पानी में सक्त बद्बुआई गंगी से बोला ये कैसा पानी है मारे बास के पिया नहीं जाता गला सूखा जा रहा है और तू सड़ा पानी पिलाए देती है गंगी प्रति दिन शाम पानी भर कर लाये करती थी खुआ दूर था बार बार जाना मुश्किल था कल वो पानी लाई तो उसमें बू बिल्कुल न थी आज पानी में बद्बु कैसी लोटा नाक से लगाया तो सच मुझ बद्बु थी जरूर कोई जानवर कुए में गिर कर मर गया होगा मगर दूसरा पानी आवे कहां से थाकुर की कुए पर कौन चड़ने देगा दूर से लोग डांट बताएंगे साहु का कुए गाउं के उस सिरे पर है परन्तु वहाँ भी कौन पानी भरने देगा कोई तीसरा कुए गाउं में है नहीं जोखु कई दिन से बिमार है कुछ देर तक तो प्यास रोके चुप पड़ा रहा फिर बोला अरे अब तो मारे प्यास के राह नहीं जाता ला थोड़ा पानी नाग बंद करके पी लू ला गंगी ने पानी ना दिया खराब पानी से बिमारी बढ़ जाएगी इतना जानती थी परंतु ये ना जानती थी कि पानी को उबाल देने से उसकी खराबी जाती रहती है बोली ये पानी कैसे पियोगे ना जाने कौन जानवर मरा है कुए से मैं दूसरा पानी लाए देती हूँ जोखु ने आश्यरे से उसकी उर देखा तो कोई दुवार पर जाकने नहीं आता कंधा देना तो बहुत बड़ी बात है ऐसे लोग को ऐसे पानी भरने देंगे इन शब्दों में कड़वा सत्य था गंगी क्या जवाब देती किन्तु उसने वो बद्बुदार पानी पीने को ना दिया रात के 9 बजे थे ठके मांदे मजदूर तो सो चुके थे ठाकुर के दर्वाजे पर 10-15 बेफिक्रे जमा थे मैदानी बहादुरी का तो अब ना जमाना रहा है ना मौका कानूनी बहादुरी की बाते हो रही थी कितनी होश्यारी से ठाकुर ने थानिदार कोई खास मुकदमे में रिश्वत दी और साफ निकल गए कितनी अकलमंदी से एक मार्के के मुकदमे की नकल ले आए नाजर और मौतमीम सभी कहते थे नकल नहीं मिल सकती कोई पचास मांगता कोई सौ यहां बे पैसे कोडी नकल उड़ा दी काम करने का ढंग चाहिए इसी समय गंगी कुए से पानी लेने पहुचे कुपी की धुनली रोश्नी कुए पर आ रही थी गंगी जगत की आड में बैठी मौके का इंतजार करने लगी इस कुए का पानी सारा गाउँ पीता है प्रिवाजी पाबंधियों और मजबूरियों पर चोटे करने लगा हम क्यों नीच हैं और ये लोग क्यों उचे हैं इसलिए कि ये लोग गले में तागा डाल लेते हैं यहां तो जितने हैं एक से एक छटे हैं चोरी ये करें जाल फरेब ये करें जूटे मुकद में ये करें अभी इस ठाकुर ने तो उस दिन बिचारी गड़े रिये की भेड चुराली थी और बाद में मार कर खा गया इनी पंडित के घर में तो बारो हो मास जुआ होता है यही साहुजी तो घी में तेल मिला कर बेजते हैं काम करा लेते हैं मजूरी देते नानी मरती है किस किस बाद में हम से उचे हैं हम गली गली चिलाते नहीं कि हम उचे हैं हम उचे कभी गाउं में आ जाती हूँ तो रस भरी आँख से देखने लगते हैं जैसे सब की छाती पर साप लोटने लगता है परन्तु घमंड ये कि हम उचे है कुए पर किसी के आने की आहट हुई गंगी की छाती धक-धक करने लगी कहीं देख लें तो गसब हो जाए एक लाद भी तो नीचे ना पड़े उसने घड़ा और रसी उठा ली और जुपकर चलती हुई एक व्रिक्ष के अंधेरे साए में जाख खड़ी हुई कब इन लोगों को दया आती है किसी पर बिचारे महजू को इतना मारा था कि महीनों लहु थूखता रहा इसी लिए तो कि उसने बेगार ना दी थी इस पर ये लोग उचे बनते हैं कुवे परिस्त्रियां पानी भरने आई थी इनमें बात हो रही थी खाना खाने चले और हुक्म हुआ कि ताजा पानी भर लाओ घड़े के लिए पैसे नहीं है हम लोगों को आराम से बैठे देख कर जैसे मर्दों को जलन होती है हाँ ये तो ना हुआ कि कलसिया उठा कर भर लाते बस हुकुम चला दिया कि ताजा पानी लाओ जैसे हम लॉंडिया ही तो है लॉंडिया नहीं तो और क्या हो तुम रोटी कपड़ा नहीं पाती दस-पांच रुपे भी छीन जपट कर ले ही लेती हो और लॉंडिया कैसी होती है मतलजाओ दिदी छिन भर आराम करने को जी तरस कर रह जाता है इतना काम किसी दूसरे के घर कर देती तो इससे कहीं आराम से रहती उपर से वो एहसान मानता यहां काम करते करते मर जाओ पर किसी का मूही सीधा नहीं होता दोनों पानी भर कर चली गई तो गंगी व्रिक्ष की छाया से निकली और कुमे की जगत के पास आई दे फिक्रे चले गए थे थाकुर भी दर्वाजा बंद कर अंदर आंगन में सोने जा रहे थे गंगी ने शनिक सुक की सांस ले किसी तरह मैदान तो साफ हुआ अमरित चुरा लाने के लिए जो राजकुमार किसी जमाने में गया था वो भी शयद इतनी सावधानी के साथ और समझ बूच कर ना गया हो गंगी दबे पाउं कुएं की जगत पर चड़ी विजय का ऐसा अनुभव उसे पहले कभी न हुआ था उसने रसी का फंदा घड़े में डाला दाएं बाएं चौकनी द्रिष्टी से देखा जैसे कोई सिपाही राद को शत्रू के किले में सुराख कर रहो अगर इस समय वो पकड़ ली गई तो फिर उसके लिए माफी या रियायत की रती भर उमीद नहीं अंत में देवताओं को याद करके उसने कलेजा मस्बूत किया और घड़ा कुएं में डाल दिया घड़े ने पानी में गोता लगाया बहुत ही आहिस्ता जरा भी आवाज ना हुई गंगी ने दो चार हाथ जल्दी जल्दी मारे घड़ा कुएं के मूह तक आ पहुँचा कोई बड़ा शेह जोर पहलवान भी इतनी तेजी से ना खीच सकता था गंगी जुकी की घड़े को पकड़ कर जगत पर रखे कि एका एक ठाकुर साहब का दर्वाजा खुल गया शेर का मूह इससे अधिक भयानक ना होगा गंगी के हाथ से रसी छूट गई रसी के साथ घड़ा धड़ाम से पानी में गिरा और कई शंड तक पानी में हिलकोरे की आवाजे सुनाई देती रही कौन है? कौन है पुकारते हुए कुवे की तरफ आ रहे थे और गंगी जगत से कूद कर भागी जा रही थी घर पहुँच कर देखा कि जो खुँ लोटा मूँ से लगाए वही मैला गंदा पानी पी रहा है हलो दोस्तों, कैसे है आप सब? हमारी कहानिया देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकोन पर क्लिक करना मत भूलेगा